एक अच्छा सा सुन्दर सा और एक कम प्राइस वाला फेस्वास अगर मिल जाए जो कि हमको अच्छा रेजल देगा और अंडर हंडरेड रूपीज में भी हमको आवलेविल हो जाएगा सो उसके बारे में आपको बताऊंगी अगर आपके पास कुछ इन्फरमेशन नहीं है कि आप केसे अपने फेस्वास चूज़ करोगे अंडर हंडरेड रूपीज एक अच्छा सा फेस्वास चूज़ करोगे उसमें में आपको आज हेल्प करूँगे हेलो फ्रेंस वेलकम बैक टू मैं चानल में सुचितरा आज आपको फिट से स्वागत करे हूँ मेरी चानल में आज मैं आपको एक बहुत एहम बात बताने माली हूँ कि आप केसे अंडर हंडरेड एक अच्छा सा फेस्वास चूज़ कर सकते हूँ मैं बहुत सरा अप्शन दूँगी आप उसमें से एक चूज़ कर सकते हूँ पहले जो है पहला वाला जो फिट स्वास है वह हिमालाया की हिमाला की जो है आरेंच फिस्वास ते टैन रिमोबल आरेंच फिस्वास ते आपको पता है कि एक अच्छा सा फिस्वास जो कि हमारा टैन को रिमोब करे हमारा पेस को वाइड करे तो ओ एक अच्छा सा फिस्वास बन सकता है तो यह हिमाला की है जुसको हम बोलते है टैन रिमोबाल आरेंज फिस्वा से अंडर 100 रुपीज में आ जाता है अगर आप इसको खरीदना चाते हो तो आपको लोकल मार्केट में यह आवेलेबल हो जाएगा उसके बाद जो आता है गानियर का गानियर स्किन नैचुरल्स का नीम प्योर आक्टी प्यूरिफाइंग फिस्वास देखाता है यह भी आपका स्किन को एक्स्ट्रीमली पिंपल लेस बनाता है और आपका स्किन को बहुत अच्छी तरीके से क्लीर अंक्लीन बनाता है तो आप भी इसको चूज कर सकते हो अंडर हंडर रुपेज में आप यह फिस्वास को चूज कर सकते हो बहुत ही अच्छा फिस्वास है उसके बाद जो है यह है अरोमा मैजिक का है टी ट्री फिस वास इसको मैं परस्तनली उच किया हुआ है बहुत ही अच्या रहता है इसमें टी ट्री एक्स्ट्राक्ट है नीम एक्स्ट्राक्ट है जो कि आपका पिम्पल्स आपका जितना भी टैनिंग है उस सारा कुछ पको फिरुपीज में थोड़ा सा बढ़ा आएगा और हंड्रेट रुपीज में आपको थोड़ा सा बढ़ाएगा यह अंडर्ट हंड्रेट रुपीज में आपको किसी भी प्राइस में अबलेबिल हो जाएगा। उसके बाद आता है फ्रेंट्स VLCC आयुर्विदा का एक फिस्वास आता है नेचरल फेयरनेस डॉबल अक्सन चंदन और केशर फिस्वास चंदन और केशर ज्यादा तर हम अपने स्कीन को फेयरनेस बनाने के लिए यूज करता है अगर आप ट्राबलिंग करते हो ज्यादा बाहर जाते हो तो प्लीज डॉंट यूज चंदन और केशर चंदन के अगर आप सिंपल बाला से फिस्वास यूज कर सकते हैं तो थीक है बड़ केशर आप यूज मत कीजिए अगर आप धूप में बाहर ज्यादा जा रहे हो तो ये आपका स्किन को बहुत ही अच्छे से फ्यार्निस बनाता है ये भी अंडर हंडर्ड रुपेस में आपको आवलेबल हो जाएगा और वेल से एक अच्छा ब्रांड है आप इसको भी चूज़ कर सकते हो उसके बाद आता है नीविया नीविया मिल्क डिलाइट फेस्वा स्रोज का आता है यह सेंसिटिव स्किन बालों के लिए है यह मैंने यूज़ किया हुआ है आपको तो आप इसको भी अंडर हंडर्ड रुपेस में इसको भी आफ यूज़ कर सकता है बहुत ही अच्छा रेजल देता है यह बहुत ही अच्छा जन्यून फेस्वास है उसके बाद यह बला है यह पॉन्स फर्मुलेटेड है ओयल कंट्रोल करता है ओयल फ्री ग्लोइंग स्कीन आपको देता है ओयल फ्री ग्लोइंग स्कीन फेस्वास है यह इसमें सिलीका है सिली यह जो है इस तूलसी तर्मरीक फैस्वास है, मैं फिर से आपको बोलूगी कि अगर यह तर्मरीक एक्स्ट्रक्ट इसमें हैं तो आप प्लीज अगर धूप में जा रहे हो तो इसको मात यूच करना क्यूंकि तर्मरीक अगर अगर आप यूच कर रहे हो तो उसके बाद में नहीं जाना चाहिए, तो इसको भी आप अंडर अंडर रुपिस यूज कर सकते हो, अज वेरी जैन्यून फैस्वास, बहुत ही अच्छा फैस्वास है, उसके बाद आता है हमारा ब्रूजम कुचर की अरोमाय मैजिक नीम और तूलसी फैस्वास, यह आपका अक्नी कंट इसको बहुत ही अच्छा बेनिपेट सेता है, आप इसको भी अंडर रुपिस चूज कर सकते हो, उसके बाद जो आता है पतन जली का सौंदर या फैस्वास है, यह औरेंज पील लीम एक्स्ट्राक तूलसी एक्स्ट्राट अलो बेरा से बनाता है, और जेंटली क्लेंच करत अगर आप इसका रिविव देखना चाते हो तो दिख सकते हो, बहुत ही अच्छा रिविव आएगा और यह मैंने खुद सारे का सारे यूज किया हुआ है, बट अमेने यह साउंदर या फैस्वास आइछ नहीं किया हुआ है कि बट यह जितना भी आपको मैंने देखाया, यह सारा का सारा मेने यूज किया है, बट वेस्ट जो है, वह हमारा जो आमरा आता है ना ओजो आरोमा मैजिक का, ओ मैने थोड़ा ज्यादा यूज किया हुआ था, बहुत ही अच्छा रिजल दिता है, मैं यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा वेनिफिट देगा कुछ चीजों में हेल्प करेगा इतना ही मैं फिट से हाऊंगी और एक वीडियो के साथ अब तक लिए बाबाई टिक क्या